जहाँ सिंधु नदी बहकर जा रही थी उसके इर्द गिर्द जो घाटियां थी लोग वहीं पर बसे। इंडस वैली सिविलाइजेशन के खोज से जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स को समझ लेते हैं कि हंटिंग गैदरिंग तो यहाँ पर हो ही रही है, लेकिन साथ साथ एग्रीकल्चर भी हो रहा है। इतने सालों तक ये सभ्यता चली और इस सभ्यता को सर ऑब्वियस सी बात है इतने सालों में कई सारे लोगों ने नष्ट कर दिया होगा, धूप बारिश में नष्ट हो गई होगी। सो बहुत ही शॉर्ट में क्रिस्प तरीके से हम पूरे चैप्टर को कवर करेंगे। हेलो, जय हिंद, नमस्कार साथियों, I am Sameer Tripathi, your history educator, and I welcome you all to this wonderful platform of Arts Wallah. दोस्तों, ये हमारी Mind Map सीरीज की हिस्ट्री का पहला चैप्टर है जहां हम डिस्कस करने जा रहे हैं bricks, beads and bones the Harappan civilisation. Basically इस वीडियो के अंदर मैं शॉर्ट में आपको पूरे चैप्टर का रिकैप करवाने वाला हूं और जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं वो सब इस क्लास के अंदर मैं कवर करवाऊंगा, रिवाइज करवाऊंगा। प्लस यहां पर आपको एक हैंडी नोट्स भी मिल जाएंगे जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेंगे कि सर अगर कोई सवाल आया तो एग्जाम में हमें कौन-कौन से पॉइंट्स पुट अप करने हैं उस क्वेश्चन को टैकल करने के लिए, वो सारी चीजें इस वीडियो को देखने के बाद आपकी क्लियर हो जाएंगी। सो, बहुत ही शॉर्ट में क्रिस्प तरीके से हम पूरे चैप्टर को कवर करेंगे, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करते हुए। दोस्तों, चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो हमें पता है हमारे चैप्टर का नाम है bricks beads and bones the Indus valley civilisation. अब ये इंडस वैली सिविलाइजेशन क्यों इस चैप्टर का नाम पड़ा, पहले उस बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, होता क्या है, मानव इतिहास में एवोल्यूशन का एक बहुत लंबा, you know, आपको पता है कहानी है। जनरली जो मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी है वो यही कहती है कि सर मॉडर्न डे ह्यूमंस का विकास पुराने मंकीज और एप्स के थ्रू ही हुआ। अब ऑब्वियस सी बात है कि जब हम मंकीज और एप्स थे तो सर हम एक सेटल्ड जिंदगी नहीं जीते थे और जनरली हम पहाड़ों पे, जंगलों में, पेड़ों के ऊपर रहते थे और हंटिंग गैदरिंग करके अपने जीवन का यापन करते थे। Over the period of time जैसे जैसे हमने एक्सपीरियंस गेन करना शुरू किया और इंसानी you know शरीर का विकास होना शुरू हुआ तो हमें समझ आया कि सर हंटिंग गैदरिंग करके पूरा जीवन नहीं काटा जा सकता है, हमें ज़रूरत है ऐसी व्यवस्था करने की जहां पर हम अपनी फूड रिक्वायरमेंट्स के लिए एक परमानेंट सोल्यूशन निकाल लें। उस चीज़ का सोल्यूशन निकालने के लिए हमने over the period of time जो एक्सपीरियंस गेन किया था उससे हमने सीखा डोमेस्टिकेशन करना। डोमेस्टिकेशन का मतलब क्या होता है? पालना, you know पालतू बोलते हैं ना जिनको हम पालना, किन चीज़ों को? प्लांट और एनिमल्स को। हमें समझ आया कि कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जिनको ग्रो किया जा सकता है और कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जिनको पाला जा सकता है। माना जाता है कि 7000 बीसीई के आसपास पहली बार भारत के नॉर्थ वेस्ट में, भारत के नॉर्थ वेस्ट में मेहरगढ़ के इलाके में पहली बार खेती होना शुरू हुई थी। नॉर्थ वेस्ट में मेहरगढ़ के इलाके में पहली बार खेती होना शुरू हुई थी और यहीं से शुरू हुआ था ह्यूमन सेटलमेंट। यहीं से शुरू हुआ था ह्यूमन सेटलमेंट। अब ऑब्वियस सी बात है sir, over the period of time जब हम एक जगह पर सेटल हुए तो हमें बहुत सारी चीज़ों का विकास करना था, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए नए नए डेवलपमेंट्स करने थे और यहीं से कहीं ना कहीं शुरुआत हो गई थी इंडस वैली सिविलाइजेशन की नींव की। एक नींव रख गई थी कि जी हाँ सर, आगे चलकर एक सभ्यता बसेगी।
अब सभ्यता होती क्या है? तो सर सिविलाइजेशन या सभ्यता का मतलब होता है अ वे ऑफ लाइफ, एक एडवांस्ड वे ऑफ लाइफ। पहले आपको मैं एक मैप दिखा देता हूं कि हम बात कहां की कर रहे हैं। मैंने आपको बताया कि नॉर्थ वेस्ट के इलाकों में ही पहली बार खेती होना शुरू हुई थी एंड यही वो इलाका है जहां पर सबसे पहली बार इंडस वैली सिविलाइजेशन सेटल होना शुरू हुआ था। अब सर इस पूरे टाइम पीरियड के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में मैंने आपको बताया कि सर सिविलाइजेशन, सिविलाइजेशन का मतलब होता है सभ्यता। व्हाट डज सभ्यता मींस? एक एडवांस्ड वे ऑफ लाइफ। कैसी advanced way of life? Sir इससे पहले जो हम जीवन जी रहे थे क्या वो सेटल्ड जिंदगी थी? नहीं सर। क्या हम लोग प्रॉपरली एक जगह पे बढ़िया तरीके से रह रहे थे? नहीं सर। हम लोग एक ऐसा जीवन जी रहे थे जहां हम कंटिन्यूअसली एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे थे। लेकिन अब एक ऐसा स्टेज आया जहां पर हमने सेटल्ड जिंदगी जीनी शुरू की और सारे मॉडर्न डेवलपमेंट्स करने शुरू किए, एक सभ्य जिंदगी जीनी शुरू की। And that is why this whole phase was known as civilization, a common and an advanced way of life जो इस पूरे इलाके में हमें देखने को मिलता है। हमें देखने को मिलेगा कि harappan civilisation, इसका नाम हम इंडस वैली सिविलाइजेशन को harappan civilisation भी बोलते हैं क्योंकि पहली बार जिस इलाके, जिस साइट की खोज हुई थी वो थी हड़प्पा। और आर्कियोलॉजी के अंदर बेसिकली क्या होता है, हम एक नियम फॉलो करते हैं कि जिस भी इलाके में सबसे पहली इलाका जो खोजा जाएगा, जो भी सबसे पहली साइट खोजी जाएगी, उसी के नाम पे पूरे इलाके का नाम रख दिया जाएगा। तो इस पूरी साइट को हम दो नाम देते हैं। पहला तो Indus valley civilisation. Indus valley civilisation इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो पूरा इलाका है, इसका जो ज्योग्राफी है वो इंडस वैली के इर्द गिर्द बसा हुआ है। अब पूछेंगे सर इंडस वैली क्या हुआ? देखो, दो पहाड़ों के बीच में जो प्लेन इलाका होता है उसको बोलते हैं घाटी, वैली। दो पहाड़ों के बीच में जो प्लेन इलाका होता है उसको बोलते हैं घाटी या वैली। और जब उस वैली में से कोई नदी बहकर जा रही हो तो उसको बोला जाता है रिवर वैली। तो बेसिकली ऐसी ही घाटियों जहां सिंधु नदी बहकर जा रही थी उसके इर्द गिर्द जो घाटियां थी लोग वहीं पर बसे और इसीलिए इसको कहा गया इंडस वैली सिविलाइजेशन। और दूसरा नाम harappan civilisation क्यों पड़ा? क्योंकि मैंने आपको बताया कि 1921 में सबसे पहली साइट जो खोजी गई इट वाज हड़प्पा। अब हमारे चैप्टर का नाम है BRICKS BEADS and BONES. ऐसा नाम क्यों है सर हमारे चैप्टर का? बेसिकली देखो, हमने हिस्ट्री को भी, एंशिएंट हिस्ट्री को भी तीन हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है, प्री हिस्ट्री, प्रोटो हिस्ट्री और हिस्ट्री। प्री हिस्ट्री हिस्ट्री का वो फेज है जहां पर हमारे पास कोई भी रिटन एविडेंसेस नहीं है, लोगों को लिखना पढ़ना नहीं आता था, तो उनके जो भी मटेरियल एविडेंसेस हैं उन्हीं के बेसिस पर हम उनका इतिहास लिखते हैं। सेकेंड फेज कहलाया प्रोटो हिस्ट्री। प्रोटो हिस्ट्री वो फेज है जहां पर हमारे पास रिटर्न एविडेंसेस तो हैं, लोगों को लिखना तो आ गया था, लेकिन उन्होंने क्या लिखा हम आज तक पढ़ नहीं पाए, तो अभी भी हम पूरी तरीके से बेस्ड हैं उनके मटेरियल एविडेंसेस पर ही। और आप देखेंगे कि Indus valley civilization it is a part of proto history. This phase of ancient history where we find literary evidences but it is not yet deciphered. तो हमें पूरी तरीके से किसके ऊपर बेस्ड रहना पड़ता है सर? मटेरियल रिमेन्स के ऊपर, जैसे बीड्स, मनके, छोटे-छोटे मनके, उनके ब्रिक्स, उनकी ईंटें, उनके बोन्स, वहां पे जो हड्डियां मिली हैं बरियल्स के अंदर, पॉटरी, पॉटरी क्या होती है सर? मटके, सील, उनके यहाँ पे मुहरों का इस्तेमाल होता है। जनरली जो हड़प्पन सील होती थी वो एक पत्थर की बनी होती थी जिसको बोलते थे स्टीटाइट। ये एक पत्थर की बनी होती थी जिसको बोलते थे स्टीटाइट। तो इन्हीं के थ्रू हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन के पूरे इतिहास का रिकंस्ट्रक्शन किया है। ऑल्दो हमें यहाँ पर राइटिंग मिलती है लेकिन उसको पढ़ा नहीं जा सकता है। तो वही मैंने आपको बताया कि harappan civilisation हमें कैसे पता ये एडवांस्ड या सभ्य थी, क्योंकि यहाँ पर सो, सर जो एविडेंसेस मिले हैं ये पुराने काल से बहुत ज्यादा एडवांस थे। जैसे यहाँ की पॉटरी, यहाँ की BRICKS, ईंटें मिली हैं, यहाँ पर BRICKS के बने हुए घर मिले हैं, सील मिली है, वेट, ये लोग वेट्स का इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। वेट समझते हो ना, तौल बोलते हैं जिसको हम, वेट का इस्तेमाल कर दिया इन्होंने, BEADS का इस्तेमाल कर रहे हैं, कॉपर और ब्रॉन्ज के आर्टिकल्स, कॉपर और ब्रॉन्ज का भी यूज करना शुरू कर दिया था। इससे पहले हम मेनली स्टोन का यूज कर रहे थे और इसीलिए आप देखेंगे उस फेज को स्टोन एज कहा जाता था। लेकिन इंडस वैली के टाइम पे कॉपर और ब्रॉन्ज का इस्तेमाल भी शुरू हो गया था और यही कारण है कि कई बार इंडस वैली सिविलाइजेशन को चाल्कोलिथिक फेज भी कहा जाता है। चाल्कोलिथिक, चाल्को मीन्स कॉपर और ब्रॉन्ज भी यूज हो रहा है और लिथिक मतलब स्टोन, तो कॉपर के साथ साथ मतलब स्टोन के साथ साथ हमने कॉपर भी यूज करना शुरू कर दिया था। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन को इतिहासकारों ने तीन हिस्सों में डिवाइड किया, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि 7000 बीसी के आसपास तो हमने बस बसना शुरू किया था। क्या तभी से शहरों का विकास शुरू हो गया था? नहीं sir, it was a very long process, settle होते होते धीरे धीरे करके शहरों का विकास करना हमने शुरू किया था। तो इतिहासकार इंडस वैली सिविलाइजेशन को तीन फेजेस में डिवाइड कर देते हैं। 6000 बीसी से लेकर 2600 बीसी तक के फेज को हम बोलते हैं अर्ली फेज। ये बेसिकली रूरल फेज था, ग्रामीण फेज था ये। क्यों? क्योंकि सर यहाँ पर हम मेनली कौन से एक्टिविटीज कर रहे हैं? एग्रीकल्चर और रिलेटेड एक्टिविटीज। लेकिन 2600 बीसी से जो 1900 बीसी है ना, उसको बोला गया शहरीकरण, उसको बोला गया शहरीकरण, क्योंकि पहली बार शहरों का विकास इसी फेज में हुआ और इसको बोला जाता है मैच्योर फेज। और तीसरा फेज जो हम देखते हैं 1900 से 1300 बीसी के बीच में, उसको बोला जाता है लेटर फेज, और अगेन ये कहलाता है ग्रामीण फेज। अब आप पूछेंगे सर एक बार शहरों का विकास हुआ तो ये ग्रामीण फेज क्यों कहलाया? इसी को declining phase of Indus valley civilization भी बोलते हैं और चैप्टर में हम देखेंगे कि आखिर इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन क्यों हुआ। अब सर इंडस वैली सिविलाइजेशन के खोज से जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स को समझ लेते हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन की सबसे पहली साइट जो खोजी गई थी 1921 में, वो थी हड़प्पा। मैं आपको मैप में दिखा देता हूं। इंडस वैली सिविलाइजेशन की सबसे पहली साइट जो खोजी गई थी 1921 में, वो थी हड़प्पा। उसके बाद सेकेंड साइट जो खोजी गई वो थी मोहनजोदाड़ो। और इन दोनों साइट्स को खोजने के बाद क्या पाया गया कि इस पूरे इलाके में ये जो अलग-अलग साइट्स आपको दिख रही हैं, कोट दीजी, चन्हूदाड़ो, अमरी, बालाकोट, धोलावीरा, लोथल, रंगपुर, नागेश्वर, उसके अलावा मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ गनवेरी वाला, कालीबंगन, बनावली, राखीगढ़ी।
ऑल्दो ये सारी साइट्स अलग अलग जगहों पर लोकेटेड हैं, लेकिन इस पूरे इलाके में जो वे ऑफ लाइफ था, जीवन जीने का एक जो तरीका था, वो हर जगह सिमिलर था। तो इन पूरे इलाकों को एक साथ मिलाकर क्या बोला गया? सभ्यता, कि सर ये पूरे इलाके एक जैसा जीवन जी रहे थे और यहाँ पर एक जैसी जीवन शैली को फॉलो किया जा रहा था, एक जैसी pottery, you know, town planning, settlement, हर एक चीज को फॉलो किया जा रहा था। And that is why this whole area was called civilization या सभ्यता। सबसे पहली साइट जो खोजी गई थी वो थी 1921 में हड़प्पा और 1922 में मोहनजोदाड़ो। और इन दोनों साइट्स की खोज के बाद, इन दोनों ही साइट्स की खोज के बाद 1924 में हमारे उस टाइम के डायरेक्टर जनरल जो थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, उन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया था कि हमने भारत के अंदर एक सभ्यता की खोज कर ली जहां पर सबसे पहले शहरों का विकास हुआ और उसको नाम दिया गया the Indus valley civilization. It was John Marshall only जिन्होंने ये टर्म डिफाइन किया था, जिन्होंने ये टर्म दिया था इंडस वैली सिविलाइजेशन। 1921 में हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी जी के द्वारा, 1922 में मोहनजोदाड़ो की खोज रखाल दास बनर्जी जी के द्वारा और 1924 में जॉन मार्शल जी ने अनाउंस कर दिया था कि हमने सिंधु घाटी सभ्यता की खोज कर ली है, लगभग आज से 100 साल पहले। एंड ये इंडस वैली सिविलाइजेशन जो टर्म है, इसी को, इसको कॉइन किया गया था जॉन मार्शल जी के द्वारा। बाद में जाकर इसको harappan civilisation भी कहा जाने लगा। अब समझ लेते हैं कि इंडस वैली सिविलाइजेशन कहां से कहां तक फैला हुआ था। तो इतिहासकार मानते हैं कि इसका ज्योग्राफिकल एक्सटेंट लगभग twelve lakh ninety nine thousand nine hundred square kilometre या 600 स्क्वायर किलोमीटर तक फैला, 99,600 लाख स्क्वायर किलोमीटर तक फैला हुआ है। Twelve lakh ninety nine thousand six hundred square kilometre तक फैला हुआ है। नॉर्थ में जो नदर्न मोस्ट साइट है वो है मांडा और चेनाब, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है। ईस्टर्न मोस्ट साइट है इसकी आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में। सदर्न मोस्ट साइट पहले भगत राव, अ, दैमाबाद, भगत राव थी गुजरात में, लेकिन अब दायमाबाद महाराष्ट्र में है। ईस्टर्न मोस्ट साइट है इसकी सुतकांगेंडोर बलूचिस्तान, माकरान कोस्ट पाकिस्तान में, माकरान कोस्ट पाकिस्तान में। और इसकी एक और नॉर्थ ईस्ट में साइट है, एक दूर साइट है शौर्तुघई अफगानिस्तान में। मैं ये भी आपको मैप में एक बार दिखा देता हूं। अगर आप देखेंगे यहां पर तो सर हमारे पास नॉर्थ में है मांडा, ईस्ट में है आलमगीरपुर, यहां पर है हमारे पास दायमाबाद और फिर उसके बाद भगत राव, यहां पर है हमारे पास सुतकांगेंडोर और एक साइट आपको दिखेगी शौर्तुघई अफगानिस्तान में। तो ये कुछ एक्सटेंट है इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो आपको याद रखना है। उसके बाद अब आगे बढ़ते हैं। तो मैंने आपको फेजेस के बारे में बता ही दिया है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन को आर्कियोलॉजिस्ट तीन फेजेस में डिवाइड कर देते हैं। अर्ली फेज 6000 बीसी से 2600 बीसी तक ये रूरल है, ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं। मैच्योर फेज जहां पर अर्बनाइजेशन का डेवलपमेंट हुआ, ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं। और लेटर फेज जो कि 1900 के बाद आता है, 1900 से 1300 बीसी के बीच में, और ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं। अब बात कर लेते हैं शुरुआत की। तो भाई हमने क्या बात की कि early phase obviously mature phase से पहले एक अर्ली फेज था, और इतिहासकार क्या मानते हैं कि अर्ली फेज में जो जीवन जीने की शैली थी वो मैच्योर फेज से अलग थी। वहां अभी भी जीवन जो था वो ग्रामीण था।
हमें एक अलग पॉटरी देखने को मिलती है, मतलब मटकों का निर्माण करना तो शुरू कर दिया था, लेकिन वो मटके अभी भी बहुत एकदम शाइनी या शार्प you know proper shape वाले मटके नहीं थे। एग्रीकल्चर का एविडेंस मिलता है हमें, पास्टोरलिज्म भी किया जा रहा है। पास्टोरलिज्म मतलब क्या होता है? चरवाहे। कुछ आर्ट एंड क्राफ्ट भी किया जा रहा है, लेकिन जनरली जो सेटलमेंट है वो बहुत छोटे हैं और कुछ ही इलाकों में बसे हुए हैं और कोई भी लार्ज बिल्डिंग हमें देखने को नहीं मिलती। अगर आप इस मैप को देखेंगे तो यू कैन सी हियर, ये अर्ली फेज है, अमरी नाल, दम्ब, सादत, कोट दीजी। यू कैन सी कुछ ही इलाकों में बहुत सारी पॉपुलेशन रह रही है, मतलब पॉपुलेशन डेंसिटी एक ही जगह पर है और कोई बड़ी बड़ी बिल्डिंग नहीं देखने को मिल रही है। यहां पर जो पॉपुलेशन है वो ग्रामीण पॉपुलेशन है। फिर हम आ जाते हैं मैच्योर फेज के टाइम पर और फिर देखते हैं कि यहाँ पर लोगों के सबसिस्टेंस स्ट्रेटजीज क्या थी। सबसिस्टेंस का मतलब क्या होता है? जीवन निर्वाह, खाने पीने के लिए क्या करते थे। तो खाने पीने के लिए जनरली हमें पता चलता है कि यहाँ एग्रीकल्चर तो अच्छा होता था। एग्रीकल्चर के बारे में हमें जानकारी कैसे मिलती है सर? जो प्रेजेंट डे आर्कियोबोटेनिस्ट हुए, आर्कियोबोटेनिस्ट कौन होते हैं? जो पुराने सीड्स या प्लांट के जो रिमेन्स मिलते हैं ना, उनको स्टडी करते हैं। तो आर्कियोबोटेनिस्ट को इंडस वैली सिविलाइजेशन की कई सारी साइट से जले हुए अनाज के दाने, जले हुए अनाज के दाने और सीड्स मिले हैं, जिससे कि उन्होंने पता लगाया है कि यहाँ पर किन किन अनाज का यूज किया जाता था। आप देखेंगे कि हंटिंग गैदरिंग तो यहाँ पर हो ही रही है, लेकिन साथ साथ एग्रीकल्चर भी हो रहा है। एग्रीकल्चर की बात करूं तो यहाँ पर उगाया जा रहा है गेहूं, बार्ले, लेंटिल्स। लेंटिल्स का मतलब क्या होती है? दालें, दाल। सिसमे का मतलब होता है तिल, मिलेट्स, चिकपी का मतलब होता है चना। ये सारी चीजें वो खेती में उगाते थे। उसके अलावा आर्कियोजूलॉजिस्ट को कुछ हड्डियां मिली हैं, जिससे हमें पता चलता है कि सर यहां पर हंटिंग गैदरिंग भी होती थी। हंटिंग गैदरिंग जैसे यहां पर घड़ियाल, घड़ियाल को हंट किया जाता था, घड़ियाल की हड्डियां मिली हैं, सुअर की, डियर की, फिश की, फाउल मतलब पंछी होते हैं। और माना जाता है कि यहाँ पे कुछ डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स भी थे जिनको चराया जाता था, जैसे कैटल, शीप, बफेलो, गोट। तो ये सारी चीजें उनके फूड का कहीं ना कहीं हिस्सा थी। वो लोग वेजिटेरियन भी थे, प्लस साथ साथ नॉन वेजिटेरियन फूड को भी फॉलो करते थे। बात करें एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजीज की कि वहां पर वो खेती किस प्रकार से करते थे, तो सर ऑब्वियस सी बात है खेती बहुत प्रिमिटिव थी। बेसिकली लकड़ी के हल का इस्तेमाल किया जाता था और बैलों से उनको you know खींचा जाता था। अगर आप देखेंगे तो कालीबंगन में हमें एक खेत मिला है, एक खेत मिला है जो कि अर्ली फेज का है। जनरली ये खेत दो हिस्सों में डिवाइडेड है और इन दो हिस्सों में राइट एंगल्स पर हमें गड्ढे देखने को मिलते हैं, फरोज। देखना ऐसा ये राइट एंगल पर डिवाइडेड है और उसमें हमें ऐसे 90 डिग्री पर फरोज देखने को मिलते हैं। फरोज का मतलब क्या होता है? बीज बोने के लिए जब हम गड्ढे बनाते हैं ना, वो फरोज देखने को मिलते हैं। तो ये बताता है कि डेफिनेटली सर यहाँ पर मिक्स्ड क्रॉपिंग ये लोग करते थे या दो फसलें एक साल में उगाते थे। उसके अलावा मैंने बताया कि ये बेसिकली लकड़ी के वुडन प्लाव का यूज करते थे।
लकड़ी का हल का यूज करते थे। और उसके बारे में हमें कैसे पता चल रहा है? सर, चोलिस्तान पाकिस्तान और बनावली हरियाणा से हमें टेराकोटा मॉडल मिले हैं। टेराकोटा क्या मतलब होता है? बर्न्ट क्ले, जली हुई मिट्टी। बर्न्ट क्ले के मॉडल मिले हैं, बुल और प्लाव के, बैल और हल के मॉडल मिले हैं, जो हमें बताते हैं कि सर यहाँ पर इस प्रकार से खेती की जाती थी। सर इरिगेशन के लिए क्या किया जाता था? तो ये जो नॉर्थ वेस्ट का इलाका है ये सेमी ड्राई एरिया है, लेकिन फिर भी यहाँ पर हमें पता है कि इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरीज थी तो प्रॉपर पानी प्रोवाइड करा देते थे। जिन जगहों पर पानी नहीं मिलता था तो मे बी वहां पे कुछ व्यवस्थाएं की गई होंगी, जैसे शौर्तुघई में हमें नहर देखने को मिलती है, लोथल में हमें डॉकयार्ड देखने को मिलता है। डॉकयार्ड बेसिकली क्या होता है? नाव बनाने की जगह। तो ऐसा माना जाता है कि लोथल से व्यापार भी होता था समुद्री रास्ते के थ्रू। और धोलावीरा से हमें एक टैंक देखने को मिलता है, वाटर रिजर्वायर, जो पानी को रखने के लिए यूज होता रहा होगा कि अगर कभी पानी की दिक्कत हुई तो हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं मोहनजोदाड़ो के बारे में कि भाई इसको अर्बन बोलने का क्या रीजन है। देखो आपने देखा है कि अर्बन एरियाज में जनरली जो सेटलमेंट्स होते हैं वो बहुत ज्यादा प्लान्ड होते हैं as compare to rural areas, और हर एक चीज को प्लानिंग के साथ बनाया जाता है, पक्की सड़कें, ड्रेन्स, सेटलमेंट्स। सेम चीज हमें आज से लगभग 5000 साल पहले देखने को मिलती है मोहनजोदाड़ो के अंदर। ऑल तो पहली साइट जो खोजी गई थी वो हड़प्पा थी, लेकिन हड़प्पा के बारे में बहुत ज्यादा हम जानकारी नहीं प्राप्त कर पाते हैं क्योंकि उसको ब्रिक रॉबर्स के द्वारा नष्ट कर दिया गया था। ब्रिक रॉबर्स क्या? बेसिकली हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो का जो पूरा सेटलमेंट है वो ईंटों से बनाया गया था। तो ईंट over the period of time लोगों को नहीं पता कि ये क्या साइट है, तो उन्होंने ईंटों को चुरा लिया, जिससे कि वो पूरी साइट नष्ट हो गई। एज कंपेयर टू मोहनजोदाड़ो हड़प्पा नष्ट हो चुका था, लेकिन मोहनजोदाड़ो की सिचुएशन फिर भी ज्यादा बेटर थी, तो उसी को स्टडी किया गया। क्या देखा गया कि मोहनजोदाड़ो के अंदर जो भी सेटलमेंट्स हैं उनको मेनली दो हिस्सों में डिवाइड किया जाता था। एक होता था वेस्टर्न साइड पे जो कि ऊंचा बट छोटा होता था, उसको बोला जाता था सिटेडल, और दूसरा होता था ईस्टर्न साइड पे जो कि नीचा लेकिन बड़ा होता था। You can see here, western side पर ऊंचा लेकिन छोटा, ईस्टर्न साइड पर नीचा लेकिन बड़ा। इसको बोलते थे लोअर टाउन। सिटेडल में मेनली बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती थी और वहीं पर लोअर टाउन में जो रेसिडेंशियल हाउसेज होते थे, आम लोगों के हाउसेज होते थे, वो देखने को मिलते हैं, कॉमन बिल्डिंग्स। इन दोनों के ही इर्द गिर्द हमें दीवारें देखने को मिलती हैं और फिर पूरे सेटलमेंट के इर्द गिर्द एक दीवार बड़ी सी देखने को मिलती है जो कि मे बी किसी प्रकार से you know सुरक्षा के पर्पज से बनाई जाती होगी या बाढ़ से बचने के लिए बनाई जाती होगी। अब बात कर लेते हैं दोनों ही इलाकों की। पहले बात करते हैं सिटेडल की, जहां पर इंपॉर्टेंट और बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स मिलती हैं। सिटेडल की अगर मैं बात करूं तो सिटेडल में बेसिकली तीन इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स हमें देखने को मिलती हैं। सबसे पहला है ग्रेट बाथ, स्नानागार। ये बेसिकली स्विमिंग पूल जैसा स्ट्रक्चर है जिसके नॉर्थ और साउथ में हमें स्टेयर्स देखने को मिलती हैं।
ये प्रॉपरली कनेक्टेड है ड्रेन से, नाली से, और एक इसके पास ही कुआं देखने को मिलता है जिससे कि यहाँ पे पानी लाया जाता रहा होगा। इस पूरे स्विमिंग पूल के इर्द गिर्द हमें एक कॉरिडोर देखने को मिलता है जहां पर कुछ रूम्स बने हुए थे जो कि मे बी चेंजिंग रूम्स हो सकते हैं। इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि ये जो ग्रेट बाथ था ये किसी ना किसी प्रकार के रिचुअल बाथ से रिलेटेड था। नेक्स्ट हमें देखने को मिलता है एक असेंबली हॉल या मीटिंग हॉल। ये हॉल तो पूरा नहीं मिला, लेकिन यहाँ पे बेसिकली कई सारे पिलर्स मिले हैं। अब ये अंदाजा लगा पाना कि यहाँ पर कई सारे लोग इकट्ठा हो पाते रहे होंगे मीटिंग के लिए, वो तो सही नहीं है क्योंकि यहाँ पर स्पेस बहुत कम है और कई सारे पिलर्स हैं। बट हाँ, मे बी ये किसी प्रकार की मीटिंग के लिए यूज होता रहा होगा। और तीसरा है ग्रेट ग्रेनरी या वेयर हाउस या स्टोर हाउस। यहां पर माना जाता है कि किसी प्रकार के ग्रेन्स को इकट्ठा करके जमा किया जाता था। ग्रेन्स का मतलब अनाज को, कि लोगों के द्वारा अनाज को लिया जाता था और यहां पर जमा कर लिया जाता था ताकि आगे फ्यूचर में कभी कोई जरूरत पड़े तो इस अनाज का इस्तेमाल किया जा सके। अब बात करते हैं लोअर टाउन की। लोअर टाउन रहवासी इलाका था। यहाँ पर प्रॉपर हमें प्लानिंग देखने को मिलती है। सबसे पहली चीज, यहाँ पर हाउसेस जो होते थे, कॉमन हाउसेस देखने को मिलते हैं। यहाँ पर घरों का जो स्ट्रक्चर होता था वो कुछ ऐसा होता था कि घरों को एक आंगन के इर्द गिर्द बनाया जाता था। मतलब हर घर में हमें एक आंगन दिखेगा और उस आंगन के इर्द गिर्द रूम्स बनाए गए हैं। पूरे ही सेटलमेंट में हमें देखने को मिलता है कि सड़कों को ग्रिड पैटर्न में स्टैब्लिश किया गया था। प्रॉपर you know proper lines में जा रही हैं और एक दूसरे को 90 डिग्री एंगल्स पर वो राइट एंगल पर काट रही हैं। मतलब ग्रिड पैटर्न्स हर जगह देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि कहीं से कोई भी ऐसी सड़क जा रही है, ऐसी नहीं, प्रॉपर वो इस पैटर्न में सड़कें बसाई गई थी। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, द मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर, जो सबसे एडवांस्ड फीचर भी है, वो है ड्रेनेज सिस्टम। यहां पर हर घर को नालियों से जोड़ा गया था। मतलब इनका जो भी वेस्ट वाटर था वो सड़कों पे यूं ही नहीं पड़ा रहता था। इवन आज से 5000 साल पहले उन्होंने ड्रेनेज की प्रॉपर व्यवस्था की थी। हर घर से एक ड्रेन नाली निकलती थी, वो सड़कों के साथ साथ चलती थी। ड्रेन्स को प्रॉपरली कवर किया जाता था और ड्रेन्स एक एडवांस्ड फीचर थे। इनफैक्ट हमें देखने को मिलता है कि लोथल में घर कच्चे ईंटों के बने हुए हैं लेकिन ड्रेन्स पक्की ईंटों के बने हुए हैं। तो ये drainage system one of the most advance system था। ऐसा माना जाता है कि पहले सड़कों को बिछाया जाता था, फिर उसके इर्द गिर्द नालियां बनाई जाती थी और फिर घरों का निर्माण किया जाता था, जिससे एक प्रॉपर स्ट्रक्चर का हमें you know outcome देखने को मिलता है। अब चूंकि ड्रेन्स थी तो हर घर में बाथरूम और कुएं भी देखने को मिलते हैं। मोहनजोदाड़ो से लगभग हमें 700 कुएं देखने को मिलते हैं। तीसरी पांचवी सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि यहां पर जो ईंटों का इस्तेमाल किया गया है वो मिट्टी की कच्ची ईंटें भी हैं, पकी हुई ईंटें भी हैं, और इन सब का size throughout the settlement एकदम सेम है। मतलब इंडस वैली में आप कहीं भी चले जाएंगे, जो ईंटें आपको मिलेंगे उन सबका साइज सेम है। आप देखेंगे लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट four ratio two ratio one, कि अगर उसकी लेंथ 4 सेंटीमीटर है तो उसकी ब्रेड्थ दो सेंटीमीटर होगी और उसकी हाइट एक सेंटीमीटर होगी और हर जगह ईंटों के इसी साइज को फॉलो किया गया है। प्रिवेसी का कंसर्न देखने को मिलता है हमें, क्योंकि डोर्स और विंडोज कभी भी मेन रोड पर नहीं खुलती हैं और जनरली विंडोज जो हैं वो ऊंचाई पर होती हैं। कुछ घरों में हमें स्टेयर केसेस भी देखने को मिलती हैं, सीढ़ियां भी देखने को मिलती हैं, जो कि ये बताता है कि सर किसी ना किसी प्रकार से समाज में सोशल डिफरेंसेस रहे होंगे। अब इतिहासकार ये जानने की कोशिश करते हैं कि समाज में क्या इक्वालिटी थी या सोशल डिफरेंसेस थे, तो उसको जानने के लिए वो बेसिकली दो या तीन चीजों को पढ़ते हैं। जैसे सबसे पहले वो बरियल्स को पढ़ते हैं, कब्र को। आप जानते हैं कि इवन इजिप्ट में भी इस टाइम पे कई सारी कब्र मिल रही थी और इजिप्ट में तो पिरामिड्स बनाए जाते हैं जहां पर रॉयल पीपल जो वहां के मेजर राजा थे, महान राजा थे, उनको दफनाया जाता है और उनके साथ कितना ज्यादा हीरा जवाहरात रखा जाता है। अब देखो उस टाइम पे तो हम लोग थे नहीं, तो हमें कैसे पता चलता ये राजा होगा, क्योंकि सर इतना बड़ा पिरामिड बनाया गया उसके लिए और उसके अंदर इतना हीरे जवाहरात रखे गए, तो ऑब्वियस सी बात है he was someone who is rich person. Same way में इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी हमें बरियल्स देखने को मिलती हैं। अब यहाँ पर बरियल्स भी देखेंगे ना तो कुछ बरियल्स सिंपल गड्ढे हैं जो कि you know simple पिट्स हैं कि गड्ढा खोदा इंसान को दफना दिया, लेकिन कुछ बरियल्स में आप देखेंगे प्रॉपरली ईंटों से चेंबर बनाया गया है और लकड़ियों का इस्तेमाल करके उसको सजाया गया है। ऑब्वियस सी बात है हमें समझ आएगा कि सर वो जो कॉमन ग्रेव है वो किसी गरीब आदमी के और ये जो you know दूसरी ग्रेव है ये रिच आदमी के। उसके अलावा इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमें ग्रेव गुड्स मिलते हैं, मतलब इन बरियल्स के अंदर, कब्रों के अंदर जब इंसान को दफनाया जाता था तो उनके साथ कुछ सामान को भी दफनाया जाता था। अब कुछ कब्रों में हमें नॉर्मल चीजें देखने को मिलती हैं जो आम डेली यूज में कि मिट्टी की पॉटरी हमने देख ली या कॉपर के कुछ you know basic व्यवस्थाएं देख ली, लेकिन कुछ जगहों पे एक्सपेंसिव ऑर्नामेंट्स, एक्सपेंसिव हमें गहने देखने को मिलते हैं जो गोल्ड के बने हुए हैं, कुछ महंगी BEADS देखने को मिलती हैं। जनरली हर कब्र के अंदर मेल और फीमेल कोई भी कब्र हो हमें देखने को मिलता है कि उनके साथ ज्वेलरी मिली है। इनफैक्ट हड़प्पा के अंदर एक इंसान का स्कल मिला, एक आदमी का स्कल मिला है जिसके गले के इर्द गिर्द बहुत महंगी मनकों की माला उसने पहनी हुई है। तो इससे हमें पता चल जाता है कि जी सर जिस ग्रेव में ज्यादा महंगे गुड्स नहीं है वो सिंपल आदमी के, और जिसमें महंगे गुड्स हैं वो अमीर आदमी के हैं। उसके अलावा हमने ऑलरेडी देखा कि कुछ घरों में स्टेयर केसेस होते थे, मतलब कुछ घर सिंगल स्टोरी होते थे, कुछ डबल स्टोरी होते थे, तो ये भी दिखाते हैं कि समाज में डिफरेंशिएशन था। तीसरी चीज, वहां पे जो आर्टिफैक्ट्स मिलते हैं, आर्टिफैक्ट्स क्या मिल होते हैं सर? ऑब्जेक्ट्स। पुराने समय के जो ऑब्जेक्ट्स हमें मिलते हैं ना उनको बोला जाता है आर्टिफैक्ट्स। हमें वहां पे जो आर्टिफैक्ट्स मिलते हैं ना उन आर्टिफैक्ट्स की स्टडी करके भी हम अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पर सोशल डिफरेंशिएशन था या नहीं था। कैसे पता लगा सकते हैं? बेसिकली इतिहासकारों ने क्या किया है, इन आर्टिफैक्ट्स को दो हिस्सों में डिवाइड किया है, यूटिलिटेरियन और लग्जरीज। यूटिलिटेरियन क्या होता है? जो डेली यूज में आते हैं, ऐसे सामान जो डेली यूज में आते हैं, जैसे नीडल, नीडल या सुई हो गई, बॉडी धोने के लिए स्क्रबर वगैरह हो गया, या फिर मिट्टी की पॉटरी हो गई, कॉपर के टूल्स हो गए, ये कॉमन चीजों से बने हुए हैं, नॉर्मल लकड़ी या पत्थर के बने हुए हैं, ये हर जगह मिलते हैं हमें, तो ये you know normal चीज है। लेकिन वहीं पर कुछ चीजें हैं जिनको लग्जरीज कहा गया, जो कॉस्टली और ऐसे मटेरियल से बनी है जो लोकली अवेलेबल नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है सर ये सभी लोग अफोर्ड नहीं कर सकते।
जैसे फायांस के पॉट्स, फायांस क्या होता था, एक प्रकार की मिट्टी होती थी जो बहुत महँगी होती थी। जैसे हम चीनी मिट्टी आजकल बोलते हैं ना, तो चीनी मिट्टी जैसे ही समझ लो कुछ ऐसा जो बहुत महँगे पॉट्स होते थे, महँगे घड़े छोटे छोटे होते थे। उसके अलावा गोल्ड, ये सारी चीजें हर जगह नहीं मिलती। हमें देखने को मिलता है कि गोल्ड इनफैक्ट हमें मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा में ही मेनली मिलता है, बाकी साइट्स में इतना नहीं मिलता है। तो ये भी हमें बताता है कि जी हाँ सर, समाज में सोशल डिफरेंशिएशन था एंड इगैलिटेरियन की बात हम नहीं कर सकते। अब बात करते हैं कि Indus valley civilization was an urban civilization. तो अर्बन कहने का कारण क्या है कि सर वहाँ पर खेती के साथ साथ और भी कई काम हो रहे थे और उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट काम था क्राफ्ट प्रोडक्शन। क्राफ्ट प्रोडक्शन में आप देखेंगे बहुत सारी चीजें हो रही हैं, जैसे मनके बनाए जा रहे हैं, बीड मेकिंग, शेल के ऑब्जेक्ट, शेल शंखु समझते हो, शंखु के ऑब्जेक्ट्स बनाए जा रहे हैं, मेटल का काम हो रहा है। मेटल में आपको पता है gold, silver, copper, bronze, steel making की जा रही है, मुहर बनाए जा रही है, वेट मेकिंग की जा रही है। मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर बहुत ही भिन्न भिन्न प्रकार के आर्ट एंड क्राफ्ट किए जा रहे हैं। चन्हुदाड़ो, लोथल और धोलावीरा ये कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर थे जहाँ से बीड मेकिंग की जाती थी और इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट था चन्हुदाड़ो। चन्हुदाड़ो एक बहुत ही छोटा सा साइट है, लगभग 75 हेक्टेयर्स पर फैला हुआ बहुत ही छोटा सा साइट है ये, ठीक है, 75 हेक्टेयर्स पर फैला हुआ ये एक बहुत ही छोटा सा साइट है। और चन्हुदाड़ो में मेनली हमें क्या देखने को मिलता है कि सर चन्हुदाड़ो में बीड मेकिंग की जाती थी, राइट, मनके बनाए जाते थे। Not 75, it is 7 hectares, I am so sorry, it is 7 hectares, ठीक है। यहाँ पर बीड मेकिंग की जाती थी, बीड का मतलब मनके बनाए जाते थे। अब आप देखेंगे कि अलग अलग you know पत्थरों से बीड बनाए जाते हैं, जैसे carnelian, quartz, crystal, lapis lazuli, jasper, you know gold, bronze, copper, faience, terracotta, ये ऑब्जेक्ट्स हैं, ये अलग अलग पत्थर हैं जिनसे मनके बनाए जाते थे। उसके अलावा अलग अलग शेप जैसे disc shape, cylindrical shape, spherical shape, segmented shape के भी बीड्स बनाए जाते थे। मींस अलग अलग कलर, अलग अलग डिजाइन और अलग अलग पत्थरों से ये मनके बनाए जाते थे। इन मनकों को बनाने की टेक्नोलॉजी भी अलग अलग होती थी। सिर्फ इतना ही नहीं, दो और साइट हैं जो नागेश्वर और Balakot. Balakot in present day Pakistan, Nageshwar in present day Gujarat का इलाका। नागेश्वर और बालाकोट का जो इलाका है यहाँ पर शेल वर्किंग की जाती थी। शेल का मतलब क्या होता है, शंखु। शंखु के ऑब्जेक्ट्स बनाए जाते थे, जैसे चूड़ियाँ बनाई जाती थी, करछी जानते हो ना जिससे हम खाना पकाते हैं, करछियाँ बनाई जाती थी उन शंखु की। तो ये सारे craft working throughout the Indus valley civilization किए जाते थे। अब आप ये सोचेंगे कि सर ये बनाए तो कुछ ही जगहों पे जा रहे हैं, तो ऐसा माना जाता है कि कुछ ही सेंटर होते थे जहाँ पर इन क्राफ्ट्स को किया जाता था, लेकिन बाद में उसको पूरे इंडस वैली सिविलाइजेशन में पहुँचाया जाता था। मतलब there was a well developed system of trade, व्यापार हो रहा था कि हाँ भाई हमने चन्हुदाड़ों में मनके बनाए और फिर बाद में उनको दूसरे मोहनजोदाड़ो हड़प्पा तक भी लेकर गए।
अब ऑब्वियस सी बात है कि सर पहली चीज हमें सामान इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर भी हर साइड पे जाता हुआ दिख रहा है। दूसरी चीज, इतने सारे अलग-अलग पत्थरों के मनके और इतने सारे क्राफ्ट किए जा रहे हैं, तो क्या ये सारी चीजें लोकली अवेलेबल थी? नहीं सर। तो ये लाने के लिए क्या करने की जरूरत थी? ट्रेड की। मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग प्रॉपरली व्यापार में भी इन्वॉल्व थे। अब उस टाइम करेंसी का तो कॉन्सेप्ट नहीं था, तो ये ट्रेड कैसा होता था sir? It was barter system. I hope barter system आपको पता है कि बार्टर सिस्टम के अंदर क्या होता है, सामान के बदले में सामान एक्सचेंज किया जाता है। इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग दो प्रकार के ट्रेड में इन्वॉल्व थे, इंटरनल ट्रेड और एक्सटर्नल ट्रेड। इंटरनल ट्रेड क्या मतलब हुआ? Within the boundaries of the Indus valley civilization. External मतलब outside the boundary. Internal trade की बात करूं तो नागेश्वर और बालाकोट से शेल आता था। शेल मतलब शंखू आते थे, शंख। शौर्तुघई अफगानिस्तान से लापुस लजुली आता था, ये ब्लू कलर का एक पत्थर होता था। लोथल से कार्नेलियन, ये भी एक प्रकार का पत्थर होता था। राजस्थान गुजरात से स्टीटाइट, जिससे सील बनाते हैं ना, ये पत्थर आता था। मेटल आता था राजस्थान से, कर्नाटका से आता था गोल्ड। इनफैक्ट माना जाता है कि कुछ और भी इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाहर भी तो लोग रह रहे थे, तो उनके अपने कुछ लोकल कल्चर थे। जैसे राजस्थान में एक कल्चर था जिसको बोलते हैं गणेश्वर जोधपुरा कल्चर, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन से अलग था। लेकिन हमें पता चलता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के गणेश्वर जोधपुरा कल्चर के साथ रिलेशन थे। क्यों? क्योंकि राजस्थान में ही खेतरी माइंस है जहां से कॉपर आता था। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो पॉटरी है वो हमें गणेश्वर जोधपुरा में देखने को मिलती है, और गणेश्वर जोधपुरा के जो आर्टिफैक्ट्स हैं वो हमें इंडस वैली में देखने को मिलते हैं, जो बताते हैं कि इनके बीच में कहीं ना कहीं ट्रेड रिलेशन थे। उसके अलावा फॉरेन ट्रेड भी कर रहे थे इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग। माना जाता है तीन इंपॉर्टेंट जगहों से इनके फॉरेन ट्रेड चल रहे थे। कौन कौन से? मेलुहा, मगन, दिलमुन। अब मेलुहा तो इंडस वैली सिविलाइजेशन ही है। बेसिकली हमें पता चलता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के ट्रेड थे मेसोपोटामिया, ओमान और बहराइन के साथ। ये हमें कैसे पता चलता है? बेसिकली ओमान से जो कॉपर मिला है ना हमें, ओमान से जो कॉपर मिलता है, ओमान में जो कॉपर है उसमें कुछ निकल का you know presence मिलता है, कि मतलब ओमानी कॉपर के अंदर निकल मिला हुआ था। सेम अमाउंट ऑफ कॉपर में जो निकल है वो इंडस वैली में भी मिलता है, मेसोपोटामिया में भी मिलता है और दिलमुन में भी मिलता है, जिससे हमें यह पता चलता है कि डेफिनेटली इन चारों के बीच में कोई ना कोई ट्रेड रिलेशन था। उसके अलावा मेसोपोटामिया में एक राजा हुए जिनका नाम था किंग सारगोन। उन सारगोन राजा का एक मैन्युस्क्रिप्ट मिलता है जिसमें मेंशन है तीन जगहों का नाम, मेलुहा, मगन और दिलमुन, जो present day Indus valley civilization, Oman और बहराइन का इलाका था। उसके अलावा हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन की सील, बीड्स, वेट्स मेसोपोटामिया में देखने को मिलती हैं। उसके अलावा मेलुहा से एक ब्लैक पॉटरी, एक काले कलर का मटका हमें देखने को मिलता है जो ओमान में मिला है। इंडस वैली सिविलाइजेशन का काले कलर का मटका ओमान में मिला है, जो ये बताता है कि इसी मटके में मे बी मेलुहा से कुछ जाता रहा होगा और बदले में ओमान से इनको कॉपर मिलता रहा होगा। इनफैक्ट मेसोपोटामियन स्क्रिप्ट के अंदर हमें मैन्युस्क्रिप्ट के अंदर एक बर्ड का मेंशन मिलता है विच इज हजा बर्ड। ये हजा बर्ड कौन है? पीकॉक।
ये व्यापार होता कैसे था? ये व्यापार होता था समुद्री रास्ते के थ्रू। क्यों? क्योंकि मेसोपोटामियन स्क्रिप्ट के अंदर हमें देखने को मिलता है कि उन्होंने लिखा है कि Meluhha was the land of seafarers. समुद्र में ट्रैवल करने वाले लोगों की जमीन है और यहाँ के लोगों को समुद्र में घूमना बहुत पसंद है। In fact Harappan seal, dice, weights, beads ये हमें मिली हैं मेसोपोटामिया के अंदर। तो सर इनके बीच में डेफिनेटली ट्रेड रिलेशन थे और बहुत ही अच्छे ट्रेड रिलेशन होते थे। इनफैक्ट हमें कुछ सील मिली है जिसमें बोट्स और समुद्र का जिक्र है, जो ये बताता है कि जी हाँ सर, इनके बीच में समुद्री रास्ते के थ्रू व्यापार होता था। अब हम बात करते हैं सील के बारे में। इतनी बार हमने सील शब्द रिपीट किया। सील का मतलब होता है मुहर। एक मुहर जो होती थी, मैंने बताया कि वो किस पत्थर की बनी होती थी, एक सॉफ्ट स्टोन जिसका नाम था स्टीटाइट। एक सील के अंदर हमें बेसिकली कुछ स्क्रिप्ट देखने को मिलती है और कोई मोटिव देखने को मिलता है। स्क्रिप्ट का मतलब राइटिंग और मोटिव का मतलब क्या हुआ, पिक्चर। उसमें कोई जानवर बना हो सकता है, कोई पेड़ पौधा बना हो सकता है, जो कि मे बी ये कन्वे कर रहा है कि इसको किस व्यक्ति ने भेजा और ऊपर जो स्क्रिप्ट है वो उसका नाम बता रही होगी। सील जो होती थी वो जनरली स्टीटाइट नाम के पत्थर की बनी होती थी और सील का इस्तेमाल इसलिए होता था ताकि व्यापार प्रॉपरली हो सके। अब देखो, आपने एक बैग लिया, उसके इर्द गिर्द आपने रस्सी बांधी और उसके मुंह पर मिट्टी लगा दी, मिट्टी लगा के आपने उसके ऊपर सील लगा दी। अब अगर वो मिट्टी सूख गई तो सील मजबूत हो गई। अब आपको जब बैग खोलना है तो आपको उस मिट्टी को तोड़ना पड़ेगा। अगर मिट्टी पहले ही टूटी हुई तो मतलब ये हो गया कि हाँ सर, इसको किसी ने टेम्पर किया, यहाँ से किसी ने चोरी किया। सेकेंड थिंग, सील यूज होती थी इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए कि जिस भी व्यक्ति ने इसको भेजा है वो कौन व्यक्ति है, उसका नाम क्या है और उसका मोटिव क्या है। तो सील्स का इस्तेमाल जनरली होता था लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड को करने के लिए। नेक्स्ट है स्क्रिप्ट। अब देखेंगे हड़प्पन स्क्रिप्ट को एनिग्मेटिक कहा गया है। एनिग्मेटिक का मतलब होता है स्ट्रेंज, अजीब, स्ट्रेंज। क्यों स्ट्रेंज कहा गया है? बेसिकली हड़प्पन स्क्रिप्ट जो हमें मिली है, हड़प्पन ने लिखना शुरू कर दिया था, यहाँ पर लैंग्वेज और स्क्रिप्ट का डेवलपमेंट हो गया था कि इन्होंने लिखाई करनी शुरू कर दी थी, लेकिन जो हमें हड़प्पन स्क्रिप्ट मिलती है उसको अभी तक पढ़ा नहीं गया है। जनरली ये स्क्रिप्ट बॉस्ट्रोफेडॉन स्टाइल को बोला जाता है और ये राइट टू लेफ्ट लिखी जाती थी। ये स्क्रिप्ट जो थी पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट थी। पिक्टोग्राफिक का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर सिंबल्स हमें देखने को मिलते हैं और हर एक सिंबल एक शब्द को डिनोट कर रहा है। जैसे यहाँ पर आपको तीन सिंबल दिख रहे हैं, हर एक सिंबल एक शब्द को डिनोट कर रहा है। ये कोई कॉन्सोनेंट या वॉवेल यूज नहीं कर रहे हैं कि एक वर्ड और एक फिर उस वर्ड को मिला के लेटर। यहाँ पर एक पिक्चर का मतलब एक वर्ड होता है। कई सारे इंस्क्रिप्शंस जो मिले हैं वो शॉर्ट हैं और सबसे बड़ा इंस्क्रिप्शन हमें जो मिला है उसमें 26 साइन है। टोटल ऐसे 375 से 400 साइंस हमें देखने को मिले हैं। कई सारे ऑब्जेक्ट्स पे हमें राइटिंग देखने को मिलती है, जैसे seal, copper tools, rim of jar, bones, jewellery, tablets. Dholavira से इनफैक्ट हमें एक साइन बोर्ड भी मिला है। धोलावीरा से हमें एक साइन बोर्ड भी मिला है, लेकिन इस स्क्रिप्ट को आज तक नहीं पढ़ा जा सका है। क्यों? क्योंकि यहां पर कुछ सिंबल्स का इस्तेमाल किया गया है जो किसी वर्ड को डिनोट कर रहे हैं। Okay sir.
बात करते हैं वेट्स के बारे में। अब ऑब्वियसली ये लोग बार्टर सिस्टम कर रहे हैं तो नापने तौलने की व्यवस्था तो होनी ही चाहिए। इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो वेट मिलते हैं वो मेनली एक पत्थर के बने हुए हैं जिसको बोला जाता है शर्ट। ये एक प्रकार का स्टोन होता है। इन वेट्स के ऊपर ना कोई मार्किंग नहीं है कि कितना किलो है कितना ग्राम है, ऐसी कोई मार्किंग नहीं है। बट जनरली जितने भी वेट्स मिले हैं हमें, तौल मिले हैं हमें, हमने देखा कि इनको दो हिस्सों में डिवाइड किया गया। जो हल्के वेट्स हैं वो बाइनरी हैं। बाइनरी का मतलब इंटू टू, कि सपोज हम अगर हमें एक वेट चार ग्राम का मिला है तो अगला आठ ग्राम का, फिर सोलह ग्राम का, फिर बत्तीस ग्राम का, फिर चौंसठ ग्राम का, फिर एक सौ अट्ठाईस ग्राम का, दो सौ छप्पन, पांच सौ बारह। तो ये बाइनरी है। तो स्मॉलर वेट्स जितने भी हैं वो बाइनरी हैं, मतलब इंटू टू। और जो बड़े हैवी वेट्स हैं वो डेसिमल में है। डेसिमल का मतलब क्या हुआ, जिनके आगे जीरो लगा हुआ है, जैसे एक सौ साठ, दो सौ पचास, तीन सौ साठ, राइट। इनफैक्ट हमें हड़प्पा से स्केल भी मिली है, हमें मेटल की स्केल मिली है हड़प्पा से, आइवरी की स्केल मिली है लोथल से। आइवरी क्या होते हैं, हाथी के दांत देखें या आपने हिरण के सींग देखें, उनको आइवरी बोला जाता है। तो ये हमें मिली है लोथल से, और एक शेल शंख की स्केल मिली है मोहनजोदाड़ो से। तो सर यहाँ पे वेट्स एंड मेजर्स का भी प्रॉपर डेवलपमेंट हो चुका था। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं रूलिंग अथॉरिटी के बारे में कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में आखिर कैसा पॉलिटिकल व्यवस्था थी। अब देखो, हमने एक चीज देखी कि यहाँ पर इतनी ज्यादा यूनिफॉर्मिटी है थ्रू आउट द इलाके में, हमें देखने को मिलता है कि इतनी ज्यादा यूनिफॉर्मिटी है, वेट्स एंड मेजर्स की व्यवस्था है, BRICKS की व्यवस्था है, टाउन प्लानिंग एक जैसी हो रही है, ड्रेनेज सिस्टम है, रोड्स की व्यवस्था की जा रही है, आर्ट एंड क्राफ्ट किया जा रहा है, व्यापार किया जा रहा है, राइटिंग की जा रही है, सील्स बनाई जा रही हैं। इतना सारा चीजें कैसे हो पा रहा है? अगर सभी इलाके में अलग अलग राजा होते तो वो ऑब्वियसली इसको नहीं कर पाते। तो डेफिनेटली यहाँ पर कोई एक रूलिंग अथॉरिटी रही होगी। और ये चीज और पक्की हो जाती है जब सिटेडल में हमें कुछ बड़े बड़े घर देखने को मिलते हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स देखने को मिलते हैं। उसके अलावा हमें एक मूर्ति मिली है जो कि कहलाती है प्रीस्ट किंग स्टैचू, उसको बोला गया है प्रीस्ट किंग की मूर्ति। ये प्रीस्ट किंग की मूर्ति बेसिकली हमें मोहनजोदाड़ो से मिली है और सेम मूर्ति हमें मेसोपोटामिया में भी मिलती है। मेसोपोटामिया में बेसिकली क्या होता था कि जो किसी भी इलाके का राजा होता था ना, वो रिचुअल हेड होता था, प्रीस्ट किंग, पुजारी राजा, कि वो बेसिकली पूजा पाठ भी करवाता है और बिकॉज ही इज पुजारी, वो पूजा पाठ करवा रहा है तो उसको इंपॉर्टेंट पोजीशन दी गई है। That is why he was called priest king. But we are not sure कि मेसोपोटामिया में जैसा हो रहा है वो मोहनजोदाड़ो में भी हो रहा है। हमने बस कयास लगाने की कोशिश की है, बट चूंकि इतनी ज्यादा यूनिफॉर्मिटी है, bricks, town planning, weight, seal, large buildings और व्यापार में, तो माना जाता है कि यहां पर एक राजा था। लेकिन कुछ इतिहासकार ये मानने के लिए रेडी नहीं है कि यहाँ पर एक राजा था। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि अगर एक राजा होता तो हमें कोई आर्मी देखने को मिलती, वेपन्स देखने को मिलते, युद्ध के प्रमाण होते, ऐसे तो कोई प्रमाण नहीं है। तो दे बिलीव कि यहां पर कोई भी राजा नहीं था। और कुछ इतिहासकार मानते हैं कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में मल्टीपल किंग्स थे, जहां पर कोई डेमोक्रेटिक व्यवस्था को फॉलो किया जाता था कि सभी राजा मिलकर एक जगह पर बैठते थे, डिसीजन मेकिंग करते थे और अपनी जगहों पर इंप्लीमेंट करते थे। अब ये अलग-अलग तीन थ्योरीज हैं, बट सबसे एक्सेप्टेबल जो थ्योरी है वो है सिंगल किंग की थ्योरी। ये याद रखना है। आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो तीनों थ्योरी लिख कर आना, बट सबसे एक्सेप्टेबल है सिंगल किंग की थ्योरी।
अब बात करते हैं इंडस वैली CIVILISATION के डिक्लाइन की कि इंडस वैली CIVILISATION खत्म कैसे हुआ। 1800-1900 बीसी के आसपास हमें देखने को मिलता है कि ये जो अलग-अलग साइट्स हैं ये अब खत्म होना शुरू हो गई। उसके बाद वहां पर कुछ भी एविडेंस मिलना बंद हो गया और कुछ ही जगहों पर अब साइट सिमट कर रह गई हैं। हमें देखने को मिलता है कि जो भी इनको बोला गया है सक्सेसर कल्चर या लेट हड़प्पन कल्चर, हमें देखने को मिलता है कि कई सारी साइट्स को छोड़ दिया गया है और वो नए इलाके में जाकर बस गए हैं। फिर से रूरल फीचर्स आ गए जैसे अनप्लान्ड सेटलमेंट, छोटे-छोटे यू नो झोपड़ियां दिख रही हैं, यू नो फिर से मटके मिल रहे हैं जो कि बहुत ही यू नो अनयूजुअल मटके हैं, बहुत ही खराब क्वालिटी के मटके हैं। और जो अर्बन फीचर्स थे जैसे script, town planning, pottery, large building, seal, weight, ये सब खत्म हो चुका है। तो दिस शोज कि कहीं ना कहीं इंडस वैली CIVILISATION का जो अर्बन फेज था वो एंड हो गया था। कारण क्या है? अलग-अलग कारण दिए जा रहे हैं कि क्लाइमेट बदल गया, गर्मी ज्यादा पड़ने लगी, रिसोर्सेज खत्म हो गए, नदियों में बाढ़ आनी शुरू हो गई, जंगल खत्म कर दिए गए, एपिडेमिक्स, बाढ़, यू नो, अ, बीमारियां फैलने लग गई, फॉरेन इन्वेजन हुए। जॉन मार्शल बोलते हैं कि बाहर से किसी ने अटैक कर दिया, आर्यन अटैक, आर्यन व्हीलर बोलते हैं कि वो फॉरेनर्स आर्यंस थे, ड्राइंग ऑफ रिवर्स, नदियां सूख गई। तो ये कुछ कारण है जो बताते हैं कि इंडस वैली CIVILISATION का डिक्लाइन हो गया। अब सिविलाइजेशन की खोज कैसे की गई, ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि सर देखिए इतने सालों तक ये सभ्यता चली और इस सभ्यता को सर ऑब्वियस सी बात है इतने सालों में कई सारे लोगों ने नष्ट कर दिया होगा, धूप बारिश में नष्ट हो गई होगी, कई सारे आर्टिफैक्ट्स नष्ट हो गए होंगे जब लोगों ने खेती की होगी या उस जमीन पर बसना शुरू किया होगा। तो इसको खोजना अपने आप में बहुत बड़ा एक टास्क था। बेसिकली माना जाता है कि जब ब्रिटिशर्स भारत आए तो उन्होंने भारत में एक ऑर्गेनाइजेशन सेटअप किया which was called archaeological survey of India. इसका काम यह था कि भारत के अंदर अलग-अलग जगहों पर खुदाई करना और भारत के बारे में जानना। इसके सबसे पहले डायरेक्टर जनरल थे अलेक्जेंडर कनिंघम, और अलेक्जेंडर कनिंघम को फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी कहा जाता है। Alexander Cunningham was the person जिन्होंने भारत के अंदर आर्कियोलॉजी या खुदाई की बहुत अच्छी शुरुआत की थी। उन्होंने कई सारे इंस्क्रिप्शंस को खोजा था, उन्होंने उसको ट्रांसलेट किया था, रिकॉर्ड किया था और बहुत अच्छी रिपोर्ट बनाई थी। तो बेसिकली एंशिएंट हिस्ट्री की जब स्टडी होना शुरू हुई तो उसकी शुरुआत कहीं ना कहीं, अ, अलेक्जेंडर कनिंघम जी के द्वारा ही की गई थी, एंड दैट इज वाई उनको फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी कहा जाता है। लेकिन माना जाता है कि, अ, अलेक्जेंडर कनिंघम का जो मेजर इंटरेस्ट था ना वो फोर्थ से सिक्स सेंचुरी बीसी के बीच में था। मतलब जब सेकेंड अर्बनाइजेशन आता है ना, महाजनपद का काल, तो वो उस पीरियड पर ज्यादा इंटरेस्टेड थे। तो उनको जो भी सोर्सेज मिलते थे वो उसको उसी पीरियड में रख देते थे। इनफैक्ट आप देखेंगे कि, अ, अलेक्जेंडर कनिंघम को पहली बार एक सील भी मिली थी, लेकिन वो सील की इंपॉर्टेंस को समझ नहीं पाए थे और उन्होंने कहा कि नहीं, ये भी फिफ्थ से सिक्स सेंचुरी बीसी के बीच की ही होगी। आगे चलकर 1902 में डायरेक्टर जनरल बने जॉन मार्शल। जॉन मार्शल के अंडर में दयाराम साहनी जी ने 1921 में हड़प्पा की खोज की, 1922 में रखालदास बनर्जी ने मोहनजोदाड़ो की खोज की और 1924 में जॉन मार्शल ने डिस्कवरी कर दी इंडस वैली CIVILISATION की। तो जहां अलेक्जेंडर कनिंघम उसको समझने में एब्सेंट हो गए, आ, मतलब उसको समझ नहीं पाए, वहीं पे जॉन मार्शल ने उसकी इंपॉर्टेंस को समझा।
आर्कियोजेनेटिक्स क्या होता है? स्टडी ऑफ एंशिएंट डीएनए। और जब जॉन मार्शल ने 1924 में इंडस वैली सिविलाइजेशन की खोज की तो एस एन रॉय ने अपनी किताब the study of Indian archaeology में कहा कि जॉन मार्शल ने भारतीय सभ्यता को 2000 साल पीछे धकेल दिया है और इसको one of the ancient civilisation बना दिया है। जब जॉन मार्शल डायरेक्टर जनरल बने तो उन्होंने ना एक साइंटिफिक मेथड अपनाना शुरू किया खुदाई का, कि अब यूँ ही जबरदस्ती खुदाई नहीं करनी है हमें। उन्होंने अपनी you know professional, he was the first professional archaeologist, वो ग्रीस और क्रेट में ऑलरेडी वर्क कर चुके थे, तो उन्होंने भारत में भी उस टेक्नोलॉजी को यूज किया। लेकिन एक सबसे बड़ी दिक्कत क्या थी कि ये हॉरिजॉन्टली खोदना पसंद करते थे, कि लंबी लंबी दूरी तक खोदते रहो। अब इससे दिक्कत क्या है कि भाई कोई भी चीज किस लेवल पे मिली है वो जानना मुश्किल हो जाएगा, और उससे क्या दिक्कत होगी कि पुराना कौन सा है नया कौन सा है ये नहीं हो रहा है। तो ये एक प्रॉब्लम थी। आगे चलकर क्या हुआ, 1944 में R E M Wheeler, Mortimer Wheeler, ये डायरेक्टर जनरल बने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। ये एक एक्स आर्मी ब्रिगेडियर थे और आर्मी के जो प्रिसिशन थी आर्कियोलॉजी को लेकर उन्होंने इसको यहाँ पर यूज किया। And he started excavation over vertical lines. उन्होंने कहा कि हमें स्ट्रेटिग्राफी देखना है कि भाई कौन सा सामान पहले मिला, कौन सा बाद में मिला, उसके ऊपर कौन सा मिला, तो उससे हमें अंदाजा लगेगा टाइमलाइन का। तो आर ई एम व्हीलर वो व्यक्ति थे जिन्होंने स्ट्रेटिग्राफी शुरू की थी भारत के अंदर। अब पार्टीशन के बाद इंडस वैली सिविलाइजेशन की कई सारी साइट्स जो हैं वो पाकिस्तान में शिफ्ट हो गई, लेकिन फिर भी कई सारी नई डिस्कवरीज हुई, जैसे कालीबंगन, राखीगढ़ी, लोथल, धोलावीरा। 1980 के बाद कई सारी नई टेक्नोलॉजीज का यूज करके ये जो साइट्स थी इनको खोदा जा रहा है और इनके बारे में स्टडी की जा रही है। लेकिन इन साइट्स को खोदने के बाद भी कई सारी दिक्कतें हमारे साथ आ जाती हैं। देखो, हमें पता है कि इंडस वैली में कोई भी रिटर्न सोर्सेज नहीं है, जो भी सोर्सेज हैं वो मटेरियल रिमेन्स है, और उसमें भी जो ऑर्गेनिक मटेरियल है वो तो डीके हो गया, जैसे cloth, leather, wood, wool, reed, ये तो डिकम्पोज हो गया है ना, तो वो भी हमें नहीं मिलता। मतलब हमारे पास बहुत ही लिमिटेड सोर्सेज हैं। अब इन लिमिटेड सोर्सेज से इतिहास निकाल पाना अपने आप में बहुत मुश्किल है। क्यों मुश्किल है भाई? देखो, पहली चीज कि भाई ये जो मटेरियल मिला है, ये मटेरियल मिलना तो पहला स्टेप होता है, अब उनको समझना भी तो है। तो इतिहासकार क्या करते हैं, उसका क्लासिफिकेशन करते हैं। पहला क्लासिफिकेशन करते हैं कि ये बना किस मटेरियल का, क्या वो स्टोन का है, क्ले का है, मेटल का है, बोन का है, आइवरी का है। दूसरा काम करते हैं वो कि इसका यूज क्या है, क्या वो कोई टूल है या वो वेपन है, या वो किसी प्रकार का ऑर्नामेंट, हीरा, यू नो, ज्वेलरी है, या फिर उसका इस्तेमाल किसी प्रकार की पूजा पाठ के लिए हो रहा है। अब इसको जानने के लिए उन्हें क्या करना पड़ता है कि पहली चीज प्रेजेंट डे में उस चीज का क्या इस्तेमाल हो रहा है, और दूसरी चीज वो किस कॉन्टेक्स्ट में मिला है। क्योंकि देखो, कोई भी सामान मिल गया बट उसका यूज क्या है डायरेक्टली बता पाना बहुत इंपॉसिबल है। और दूसरी चीज, वो इनडायरेक्ट रेफरेंस लेने की कोशिश करते हैं। जैसे सपोज हमें कॉटन का प्रमाण तो मिला, बट कॉटन का इस्तेमाल कैसे होता था वो तो उनको नहीं पता, तो वो उनको मूर्तियाँ देख के पता चलता है। और उसके अलावा वो दूसरे कल्चर्स के साथ कंपेयर करते हैं, जैसे प्रीस्ट किंग की मूर्ति को मेसोपोटामिया के साथ कंपेयर किया गया। So this is how they try to you know Get the history out of the material. अब इसी में सबसे जो कॉम्प्लिकेटेड पार्ट है वो है रिलीजन। होता क्या था कि इनिशियली जो भी आर्कियोलॉजिस्ट को चीजें मिलती थी और जो उनको अनयूजुअल वो थोड़ी सी अलग लगती थी वो उसको रिलीजन से जोड़ देते थे, क्योंकि obviously they were Europeans and they do not know about this. जैसे आप देखेंगे कि हमें कई सारी चीजें मिली, जैसे आप देखिए हमें प्रीस्ट किंग की मूर्ति मिली, हमें मदर गॉडेस की मूर्ति मिली, हमें कई सारी मिट्टी की मूर्तियां मिली जहां पर कुछ महिलाएं हैं जिनके ऊपर हैवी हेड ड्रेस है, उन्होंने बहुत सारी ज्वेलरी पहनी हुई है और ड्रेस पहनी हुई है। हमें नहीं पता वो क्या है तो उनको गॉडेस बोल दिया गया। आगे चलकर हमें ग्रेट बाथ मिला, फायर अल्टार्स मतलब हवन कुंड मिले, कालीबंगन और लोथल से, मोहनजोदाड़ो से ग्रेट बाथ मिला। इनिशियली इनके बारे में हमें नहीं पता है, इनको you know समझ नहीं आया, बट जब स्टडी की गई तो पता चला कि मे बी मोहनजोदाड़ो में मदर गॉडेस की पूजा होती थी। वो लोग किसी प्रकार से you know fertility की पूजा करते थे, मातृ देवी की पूजा करते थे, because femininity is related to fertility and care, है ना। ऑब्वियसली सर हम माता जी की बात करें या हम धरती की बात करें तो हमें देखने को मिलता है कि everything that is reproductive it is related to femininity, तो वो मे बी फेमिनिटी की पूजा करते रहे होंगे। हमें कुछ ग्रेट बाथ हवन कुंड भी मिले हैं जो बताते हैं कि हाँ यहाँ पर इनका कुछ रिलीजियस बेनिफिट रहा होगा। उसके अलावा हमें सील्स मिली हैं जिसमें प्लांट और एनिमल्स बने हुए हैं जो ये दर्शाते हैं कि वो लोग नेचर वर्शिप भी करते थे। हमें स्वास्तिक का मोटिव भी मिला है जो बताता है कि हाँ मे बी उसका कोई नेचुरल इंपॉर्टेंस रहा होगा, ठीक है। उसके अलावा हमें पशुपति सील मिली। अब देखो ये सारे एविडेंसेस तो मिले हैं बट इनसे एग्जैक्ट इतिहास बता पाना बहुत मुश्किल है। जैसे हमें पशुपति सील मिली है, इसको महायोगी सील भी कहा जाता है, जहां पे एक व्यक्ति है मोहनजोदाड़ो से मिली है, जहां पर एक व्यक्ति योगिक पोजीशन में बैठे हैं, उनके सर में बफेलो की हेडड्रेस है, उनके इर्द गिर्द चार जानवर हैं, राइनोसेरोस, लायन, सॉरी टाइगर, यहाँ पर हमें बिसन और डियर देखने को मिलता है, भैंस और डियर देखने को मिलता है, और उनके पैरों के नीचे भी डियर बैठे हुए हैं। अब उनका वो कौन है ये बता पाना बहुत मुश्किल है। कई जगहों पे जैसे आप देखेंगे ऋग्वेद के अंदर उनको रुद्र कहा गया है, लेकिन वहीं पुराणों के अंदर उनको शिव कहा गया है। तो अब वो रुद्र हैं या शिव, क्योंकि उन दोनों का you know definition भी अलग अलग है। ऋग्वेदिक जो रुद्र हैं वो शिव से अलग हैं, और ये क्या किसी प्रकार के पशुपति, पशुपति बोला गया कि ये भाई ये पशुओं का ख्याल रख रहे हैं। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि ये शमन थे। शमन कौन होते हैं? ऐसे लोग जिनके पास मैजिकल पावर है और जो आत्माओं से बातें कर सकते हैं और जिनके पास हीलिंग पावर होती है। But still we are not clear कि इनका क्या पर्पस रहा होगा। इनफैक्ट कुछ सील के अंदर हमें मिथिकल फिगर्स देखने को मिले जो रियलिटी में एग्जिस्ट भी नहीं करते हैं, जैसे यूनिकॉर्न। माना जाता है कि यहाँ पे कई सारे आर्म्स और एम्यूलेट्स मिले हैं, ताबीज बोलते हैं ना, तो ये मे बी किसी प्रकार के घोस्ट और स्पिरिट्स में भी भरोसा रखते थे। और यहाँ पे हमें लिंग और योनि भी मिले हैं जो बताते हैं कि ये मेल फीमेल जो रिप्रोडक्टिव एनर्जी होती है उसकी भी पूजा करते थे। बट फिर भी इन सब एविडेंसेस के बाद भी किसी भी एक you know outcome पे आ पाना अपने आप में बहुत मुश्किल है, और ये बता पाना कि उनकी एग्जैक्ट रिलीजियस बिलीफ क्या थी बहुत मुश्किल हो जाता है। ये इंपॉर्टेंट कुछ मैप वर्क है इस फेज से, इसको एक बार आप देख लीजिएगा, इस चैप्टर में से ये मैप वर्क आपका आएगा।
टाइमलाइन प्लीज देख लीजिएगा, इसमें से कई बार सवाल पूछ लिए जाते हैं। तो that's all from my end दोस्तों। आई होप ये वीडियो आपके क्विक रिवीजन के लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा और एक Mind Map बनाने में हेल्प किया होगा। एंड जो भी पॉइंट्स हैं आप इन पॉइंटर्स का इस्तेमाल करके अपने आंसर राइटिंग भी कर सकते हैं। So please do let me know कैसा लगा आपको video. Comment section is all yours. कोई भी सजेशन, डाउट, फीडबैक है, I am always available for you in the comment section. Thank you very much people. मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो के अंदर। Till then take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत। मुस्कुराते रहिए और याद रखिएगा हमारा मोटो, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। Thank you very much people, take care, bye bye, keep smiling.